अज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अपने Redmi MI iPhone में slow internet problem ठीक कैसे करें, तो अगर आपके Redmi MI iPhone में internet slow काम कर रहा है, तो ये problem ठीक कैसे करें, तो इसके लिए आप अपने Redmi MI iPhone की settings open करें, phone की setting में नीचे ये sim card and mobile network आएगा, इस पर click करें, उपर अब ये sim 1 आएगा, sim 2 आएगा, नीचे default for calls आएगा, इसके नीचे data sim आएगा, तो data sim में आप अपनी वो sim select करें, जेसे sim में आपका net recharge है, या फिर जेसे sim से आपको net चलाना है, तो अगर आपकी गलत sim select है, तो सही sim select कर ये हमारा net है sim 2 में, तो ये हमने sim 2 को select किया, अब उपर ये जो sim 1, sim 2 आएगा, तो जेस सिम से आप net चलाते हैं, उस sim पर click करिए, हमने जैसे की sim 2 पर click किया, sim 2 का net हमें चलाना है, तो sim 2 में हमारा internet slow चलता है, अगर आपका sim 1 में net slow है, तो sim 1 पर click करिए, और यहाँ पर ये turn on आएगा यह आपका बंद है तो इसे on करिए यह on होने के बाद नीचे apn आएगा access point names इस पे किलिक करिए नीचे right में यह reset आएगा reset button पे किलिक करिए यह करने से कोई data delete reset नहीं होता है अब यह उपर apn settings आएगी इसे select करिए apn select होने के बाद back आएए preferred network type आएगा इस पे किलिक करिए अगर आपका यह 2G, 3G select है तो उपर यह prefer LTE आएगा इसे select करिए यह फिर अगर आपके phone में 5G आता है 5G phone है तो यह prefer 5G select करिए नीचे अब यह mobile network आएगा इस पे किलिक करिए auto select network आएगा यह on है तो इसे एक बार बंद करिए नीचे next करिए अब यह searching लेगा तो wait करिए अब automatic sim select होने के बाद यह auto select network on करिए यह on होने के बाद back आएगे तो setting में नीचे यह more connectivity options आएगा इस पे किलिक करिए नीचे आए reset wifi mobile network and bluetooth पे किलिक करिए यहाँ पर जेसे sim से net आपका slow चलता है वो sim card select करिए उसके बाद नीचे reset setting पे किलिक करिए अब phone का lock या फिर password एंटर करिए उसके बाद नीचे ok करिए यह करने से कोई data delete reset नहीं होता है बस आपके phone की network से related settings reset होती है हमने यह पहले से कर लिया है तो इसे cancel करेंगे back करेंगे बटा आप ok करिए और यह network settings reset करिए अब अपने phone को reboot करिए या फिर अपने phone को बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए आपके Redmi phone में internet ठीक से काम कर रहा है तो अगर आपको यह video पसंद आई तो इस video को like जरूर करें